कि एथ स्टैंडर्ड जेनरल साइंस फिफ चाप्टर इंसाइड दी आटम आपको सारे अब्जेक्टिव्ज आंसर नोट से एक्स्प्लेइन कर रहा हूं तो किसी बच्चे के पास अगर नोट्स नहीं है तो वीडियो पॉस करके कॉपी भी कर सकता है फिलिन दी ब्लैंक इलेक्ट्रों फोट्रों न्यूट्रों अथर टाइप ruins नातुं संब बेढ़ा आटम एक्तम के सब फोटी घुट्रोंош ê थिरे इन इंसले थियृप नोट ने इंसलेक्ट्रों प्रोट्रों नीक्राश नोट्रों नेीट्राण ब्रिख देस चार्ज इलेक्ट्रॉन कौन सा चार्ज रहता है नेगीटिव चार्ज याद रखिए आटम तीन चीजों से बनाए इलेक्ट्रॉन प्रोट्वन नूट्रॉन नूट्रल चार्ज प्रोट्वन पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन नेगीटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन K earrings चेज़के दीन अच्छा इसमें जो होती है और विट जैसे जी में धम्यरल में होता है और फार्ष ऑरिप सेटेंड और वेड़ेसे अउर्टें अच्छा करे से घ्य जरक्रन में दो लिति ह यह नूक्लियस है नूक्लियस में दो चीज़ रहे थी प्रोटन और नूट्रोन और इलेक्ट्रोन रिवाल्फ करता है अरूंड नूक्लियस और राइट देखो मैं अब्जेक्टि उसके साथ-साथ बहुत कुछ एक्स्प्लें कर रहा हूं तो के शेल इस दनियर अश्यल रचल देलेक्रोनी कॉंफिग्रेशन में ज्थिए टू इस अंडरस्टेंड धार्वलें शेल है वैंट तो फॉर्स तो कि अम्लोग के कहते हैं सेट्ट को एल्ल थार्ड को एम, के एल एम, तो टोटल कितनी शेल म शेल तक है, तो मेगनेशियम एस एम, यह शेल का नाम है, एम शेल, एम, नेक्स्ट, दे वेलेंसे ओफ ही आइड्रोजेन इस वन, as per the molecular formula of H2O H2O के हिसाब से hydrogen की valency हमें पता है 1 है therefore valency of ferrous Fe turns out to be dash as per the formula Fe2O3 Fe2O3 Fe कितने से O3 से तो इसकी valency इस से पता चलती है O कितने है 3 तो valency 3 इधर H2O में O कितना है 1 तो उसकी valency थी 1 Next Match the column मैंने आपको पहले भी बताया फिर से match the column में आगया proton positive charge electron negative charge neutron no charge तो यह answer दिया डायरे ठीक्स बूक में question आपको मिलेगा Next define atom element का सबसे छोटा देखो every cheese everything is made up of every element is made up of atom atom उसका सबसे finest particle है जैसे human body और दूसरे animals animals body is made up of cell human और plant जो है वो किससे बने हैं cell से human और plant नहीं सारे animals और plant सिर्फ human नहीं कि सारे animals और plant cell से बने हैं so cell is the basic unit वैसे ही atom atom is the smallest particle of an element which retains its chemical identity in all physical and chemical change atom सबसे छोटा particle element का जिसके अंदर element की chemical identity भी रहती है जो उसकी identity बताता है which retains which shows chemical identity जो उसकी chemical ailment की chemical identity बताता है चाहे physical हो चाहे through physical या chemical change हो कोई बी change हो उसकी chemical identity बताता है कौन atom किसकी element chi element का सबसे finest particle है atom सबसे छोटा particle है atom और उसमें सारी केमिकल identity होती है element की सारी identification एक atom में होती है ठीक है चाहिए कैसा भी चेंज है फिजिकल या केमिकल चेंज है अब भी आपको समझाने के लिए बता रहा हूं देखो आइरन लोखर्ण ठीक है तो इसे फॉर एक्जाम्पल यह सीजर सीजर ठीक है सो यह आइरन की सीजर है यह जो आयन है यह एलिमेंट है और यह किससे बना है बहुत सारे छोटे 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 आटम से इसमें बहुत सारे छोटे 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 आटम है और वह मिलकर यह एलिमेंट बना है आयरन ठीक है अगर मैं इसमें से एक आटम को निकाल बहुत चोटा होता है थी के मैंक तो यह एल magic करोड़ो और यह उससे जाधा यह ऑन पर देखो मैटल है वहाओ मेट हिसी तुम तामबा अलग सचो क्या होता है आटम का आटामिक नंबर सेंग बट मास नंबर अलग इस खोड़ इस सटोब अब यह इत्रमिक नंबर मास नंबर क्या है मैं आपको यहां पर बतातायों देख आटम में तीन चीजे होती है proton electron neutron atom is made up of three things proton electron and neutron middle में proton and neutron रहते हैं proton और neutron atom के बीच में होते center में ठीके और around में कौन घूंता रहता है electrons electrons revolves around the nucleus middle में कौन रहता है nucleus में middle part मतलब nucleus nucleus में रहता है proton और neutron ठीक है थोड़ा सा zoom करके दिखाऊंगा तो समझेगा और थोड़ा zoom कर लेता हूं यह दिस इस nucleus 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 दो चीजों से बना है what proton और neutron nucleus दो चीजों से बना है यह proton यह neutron ठीक है और यह neutron है और आजू बाजू electron revolve होते रहता है गोल गूल घूमते रहते हैं और नेक्स्ट ध्यान दो proton positive charge रहते हैं electron negative charge रहते हैं neutron neutral charge होते हैं तो अब atomic number क्या होता है number of proton is called atomic number number of proton electron is called atomic number देको जितने proton रहेंगे उतने electron अगर ATOM में 12 proton है मतलब 12 plus charge है तो 12 electron भी रहेंगे जितने proton रहेंगे उतने proton रहेंगे neutron ने neutron 13 हो सकते हैं ठीक है 12 proton तो बारर electron जितने proton रहेंगे उतने corporate node क्यूंके 12 proton मतलब 12 plus charge है, अब 12 electron है मतलब 12 minus charge 12 minus charge, 12 plus charge, फिके plus 12 minus 12 एक दूसरे को balance कर देता है, hence atom is called electrically neutral, इसके लिए atom को neutral बोलते हैं, atom के अंदर charge particle है, atom is called neutral, though it contains charge particle, ऐसा give reason पीछे होगा, atom को neutral करते हैं, है लेकिन उसमें charge particle होते है तो क्यों neutral क्योंकि जितने positive charge रहते हैं उतने negative charge रहते है unlike charges balance balance each other like opposite charges थे ना plus और minus दोने एक दूसरे को balance कर देते हैं hence atom is neutral पूरा atom neutral रहता है चाहे उसमें कितने भी minus plus charge हो लेकिन जितने positive proton रहेंगे उतने negative electron रहेंगे तो पॉसीटिव्यो चार्ज नेजिटिव चार्ज को बैलेंस कर देता और एटम ईए वेषैंब मतलब नंबर और प्रोटॉ मि को क pinch up के आड्या मस्नोंर मतलब घ्लum न्यूट्रॉन निया प्रोटॉन और न्यूट्रॉन यह दोनों का अडिशन प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन आम नॉट टेकिंग एलेक्ट्रॉन प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन इसको कहते हैं अटॉमिक मास्क नमबर देखो अटॉमिक नमबर मतलब अटॉमिक नमबर म मतलब total number of proton जैसे sodium में 11 proton है तो उसका atomic number है 11 ठीक है sodium में there are 11 proton atomic number of sodium is 11 atomic number Z का formula है I am writing it properly atomic number Z equals to number of proton all right number of proton or atomic mass number equals to number of proton plus number of neutron ठीक है atomic number बोले तो स्रिफ number of proton atomic mass number बोले तो proton प्लस neutron proton प्लस neutron मैं आपको एक एक्जाम्पल देता हूँ sodium का ही sodium का nucleus है जिसमें 11 proton है 12 neutron है sodium के nucleus में सोडियम का सिम्बॉल एने है एने सोडियम हमारे नमक में होता है जम जो हम नमक खाते ना घर में वह होता है sodium chloride तो उसमें मैं sodium की बात कर रहा हूँ एने सोडियम में 11 proton रहते हैं 12 neutron रहते हैं तो atomic number electron 11 proton है तो 11 electron रहेंगे मैं electron नहीं कर रहा हूँ यहां पर मैंने सिर्फ nucleus ड्रो किया है electron मैंने नहीं ड्रो किया है ठीके अचा सोडियम में 11 proton 11 electron रहते हैं तो इसका atomic number होता है 11 और atomic mass number होता है atomic mass number का सिंबॉल है atomic mass number रहेगा ग्यारा प्लस बारा तेवीश किके सोडियम का atomic number 11 और सोडियम का atomic mass number है proton प्लस neutron याने 11 प्लस 12 23 तो आपको समझा atomic number क्या है atomic mass number क्या है डोंट गेट कन्फ्यूज इस वेरी इजी वेरी simple खाली वीडियो अच्छे से पूरा देखो skip करके देखोगे तो समझ में नहीं आएगा पूरा word to word देखोगे तब समझेगा ठीके atom तीन चीजों से बना है proton neutron और electron ऐसे electron रहते हैं पहली orbit में दो electron रहते हैं दूसरी में आठ आठ ऐसे हो सकते हैं ठीके पहली orbit में दो ही बैठते हैं फिट होते हैं नाचरल है तो पहली orbit ऐसी और एक orbit रहेगी ऐसी और एक orbit रहेगी टोटल ग्यारा proton है तो ग्यारा electron आएंगे तो आपको यहां पर आपका टॉपिक क्लियर क्या है मैं अभी आपको यह दो चीज़ बता है अटामिक नंबर क्या है अटामिक मास नंबर क्या होता है और अटामिक मास नंबर एक क्या होता है वह मैं आपको बता रहा हूं अब आईसोटोप क्या है कुछ आटम ऐसे रहते हैं जिनका का atomic number सेम रहता है बट मास नंबर अलग-अलग होता है ठीकिए मैं एक्घ्जैंपल दे रहे हूं उससे कहते है मैं एक्देरे रहा हूं ऑकशिजन थीं टाइप के पाते हैं जाता है ऋकसिजन फिर्फिकर आप लिएट huh atomi k tribe नमबद एट मास सिक्स्टीन कि एक Wonderful। मास सेवेंटीन को सब्सक्राओं क्या होग मिद्स इपने प्रोटों का आपम Phone soul ना यहांने उसलोई फ्ल्लॉटन नॉट्रॉन यहांने इसमें आज प्रोट essas us इसमें 8 proton 9 neutron है इसमें 8 proton 10 neutron है एक प्रोटॉन 10 neutron है तो तीनों oxygen के ही atoms है बट तीनों का atomic mass number different है इसे कहते है isotopes atom of same element having similar atomic number but different mass number atom of same element having similar atomic number but different mass number ठीक एक और example देता हूं क्लोरीन के 2 isotopes nature में पाये जाते हैं देखो हम लोग element को नहीं बनाते element nature में पाये जाता है हम उसकी study कर रहे हैं बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि हमने element बनाया human being बनाया नहीं element पहले इसी नेचर में था हम लोग उसकी study कर रहे हैं तो नेचर में दो टाइप के chlorine पाये जाते हैं दोनों का atomic number 17 है ठीक है atomic number नीचे लिखते हैं और atomic mass number एक का 35 है और एक का 37.5 है सो दोनों chlorine के दो chlorine के isotopes atom of same element having similar atomic number but different mass number यह chlorine के isotopes है ऐसे hydrogen के भी isotopes पाये जाते हैं ठीक है तो आई होप आपको यह भी समझा अच्छे से अगर समझा हो तो ठीक है समझाए होगा नेक्स्ट कि नेक्स्ट एक्टामिक नमबर मैंने आपको पीछे वाले पेज में यही समझा अच्टामिक नमबर यहां पर फिर आग्या ही के atomic number symbol is atomic number क्या होता है अच्टामिक अच्टामिक नमबर क्या होता है सब्सक्राइब करना है दोने को प्लस करना है इसका सिम्बॉल था मॉडेर बिएक्टर नूक्लियर रियक्टर में रियक्टर में जब reaction होता है रियक्टर में जब reaction होता है 검찰 में reaction को slow करने के लिए या fast-moving neutron को slow करने के लिए जो substance use करते हैं उसे कहते एक मौडरेत हैं अब सुफ इत्थ नहीं समझ लो nuclear reactor एक मशीन है ठीक है understanding के लिए बता रहा हूँ उसके अंदर radioactive elements हैं और न्यूट्रॉन्स है और न्यूट्रॉन्स बहुत फास्ट मूव कर रहे हैं ठीक है उनकी स्पीड कम करने के लिए उनको स्लो करने के लिए जो सब्स्टेंस यूज होता है उसे कहते हैं moderator और इससे ज्यादा में आपको डिटेल नहीं बताऊंगा मौडरेटर यूज हुआ था बहा है मौडरेटर रुथरफर्ट ने यूज किया था अपने एक्सप्रिमेंट में ठीक है तो डिफ्रेंट डिफ्रेंट अटॉमिक मॉडल वाट इस दिफ्रेंस इन यह किस ने बताया यह रुथरफर्ट से पता चला उससे पहले थॉमस थॉमस ने श्ट्राइक किया था बट यूज फ्लॉप लेकिन कोशिश की थी इसके लिए भी हाफ टू स्टडी अवाउट हैं थॉमस नाम की जो साइंटिस ने किया था उन्होंने कोशिश की थी और आगे आता है उसके बारे में पढ़ना चाहिए वो फ्लॉप रहा या सक्सेस्फुल रहा इस अनदर थिंग सो थॉमस न का अटॉमिक मॉडल और रुथरफर्फर्ट अटॉमिक मॉडल में क्या डिफरेंस है अकॉर्डिंग टू थॉमस अटॉमस अटॉमिक मॉडल दा इंगिटिव चार्ज पॉजिटिव चार्ज के बीच में जमा है एक होमोजीनियस स्पियर और और सेकेंड पॉएंट ने कहा था क्या है एक होमोजीनियस मतलब सेम टाइप का पॉजिटिव चार्ज एक चीज़ तो पर कई थी स्पीर है एक टन्स फेरिकल होता है कीकट रूथरफ फर्ड ने जो एक्स्परिमेंट किया उसमें कुछ उल्टा था इसमें क्या था नेगीटीव चार्ज जमाए एक जगह positive charge फैला हुआ है और यहां पर Rutherford ने क्या कहा according to Rutherford atomic model the negative charge electron revolves around the nucleus revolves around the nucleus the positive charge is in the nucleus of the atom इन्होंने कहा सारे positive charge जेल के जैसे हैं जिसमें negative charge गड़े हुए या gathered है एक जगह पूरे जमाए और Rutherford ने कहा negative charge revolve हो रहा है एक जगह रुका नहीं है बलकि negative charge continues revolve हो रहा है nucleus के आजू बाजू बीच में nucleus है और negative charge revolve हो रहा है in orbit ठीके negative charge इसके इर्दगिर्द गोल गोल चक्कर काट रहा है और बीच में nucleus है और negative charge याने electron आजू बाजू घूम रहा है इसने कहा negative charge एक जगह स्टेबल है electron रुथाफर्ड ने कहा electron गोल गोल घूम रहे है revolve पर रहे nucleus में और nucleus में क्या है रुथाफर्ड ने का positive charge है सारा positive charge nucleus में है ठीके और इन्होंने इसने कहा था atom is homogeneous sphere of positive charge आटम है similar type का sphere है similar homogeneous मतलब जिसकी सारी प्रॉपर्टी सेम हो ठीके similar type का sphere positive charge का गोल sphere है जिसमें जो सब जगे से homogeneous है मतलब similar है अगर वीडियो ध्यान से देख रहे हो तो आपको answers भी भाइट हो जाएंगे next what is meant by valence of an element what is the relationship between the number of valence electron and valence valence किसे कहते हैं और valence electron और valence में क्या similarities है क्या relationship मतलब एक atom को saturate होने के लिए जितने electron देने या लेने पड़ेंगे या शेयर करने पड़ेंगे उसे कहते हैं valence valence मतलब वह कितना combine कर सकता है एक atom अपने आपको saturate करने के लिए कितना combine कर सकता है इस वालेंशी दा कैपैसिटी ओन एलिमेंट तो कमबाइंड विद अनधर element is known as its valence capacity शमता element की शमता वह कितना react combine हो सकता है दूसरे element के साथ उसे कहते हैं उसकी वैलेंशी शमता capacity of an element element की to combine to mix ठीके react with other element दूसरे element से combine होने की उसकी शमता उसे कहते हैं valence electron कि इसको कहते हैं the electron in the autonomous shell of an atom of an element is known as valence electron आखरी शेल में जितने electrons रहेंगे उसे कहते हैं valence electron जैसे मैंने आपको बता है sodium sodium है 11 sodium में 11 proton 11 electron रहते हैं और 12 neutron रहते हैं तो sodium में आपको draw करके बता थो बीच में proton रहेंगे 11 proton और जो भी neutron है 12 neutron ठीक है और फर्स्ट और विट में दो electron revolve होंगे गोल-गोल घुमते रहेंगे दूसरी और विट में आठ electron revolve होंगे आठ 1 2 3 4 5 6 7 8 और थर्ड और विट में थर्ड और विट में सिर्फ एक electron revolve होगा एक 1 11 है ना 11 है मतलब उसका configuration क्या है 281 इसे कहते है electronic configuration पहली और विट में दो दूसरी में 8 तिसरी में 1 आल राइट विस दा वैलेंस एलेक्रों जो लाश्ट और विट में रहेगा उसे वैलेंस सब्सक्राइब पूरा लेवन नहीं डाल सकते नहीं डाल सकते पहली और विट में दो इलेक्ट्रोन ही फिट होंगे उसे के शेल कहते हैं दूसरी और विट में आठी इलेक्ट्रोन अबने आठ तो चाहिए इसके बाद ओशेल आएगा सब्सक्राइब एन में 36 होच ठीक है फॉर्मुला जो रहता है इसका एन इसको एन स्क्वेर रहता है एन स्क्वेर पहली और बिट एन की जगावंड डालो वन स्क्वेर तूडालो ठीके तो टूब टू स्क्वेर इसका है टू एन स्क्वेर्ट आप जैसा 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 ऑर्बिट दालोगे वैसा जैसे फॉर्स्ट और टो यानि के शेल में टू आएगा एल में टू स्क्वेर फोर फॉर टू जाएट ऐसा ठीक है तो कल में एसे शेल जैसे तो सोडियम में लास्ट और विट में कितने इलेक्रोन है वन तो यह इसका वैलेंस इलेक्रोन है इसे कहते हैं वैलेंस इलेक्रोन वेलांसेध्रण क्या होता है बाहरवाली सबसे आख़िए और विडिदिना क्या होता है उसे कहते हैं बेलेंसओं सरह कि इसमें और फेलर्ट्बेसमें एक बेलेगा ङसा रहेगा ऊसे कहते हैं भार्यक शेलुवा सूटार्ण करों है है जोacon मोट प 현iyak शेल को ही औरबिट कहते हैं तो कंफ्यूज मत होना मैं जानता हूं एस चैनलिट के बच्चों के लिए टॉपिक एकदम नया है पहले कभी नहीं पड़ा है बट यह नाइन्थ में फिर आएगा टेंथ में फिर आएगा और रिपीट होता रहेगा और इसमें थोड़ा थोड़ है हिलियम और नियाँध ये कभी किसी से कंबाइन होते है क्यों उक्यों कैंट यकोनके लाज ऑर्बिट में एट इलेक्राउन होते हैं हीलियम में एक यूर्बिट होती है इसमें एलेक्राउन होते हैं तो वह FIRSTàng रहता है नियॉन की लाज़ ऑर्बिट में A T creative फीके 2,8 त पूटल दस एलेक्ट्रोन रहते हैं पहले और बिट में जो सेकेंड में तो यह दोनों की मतलब यह दोनों नाच्रली साचुरेटेड है तो यह कभी किसी से कंभाइंड नहीं होते हैं इसके लिए इसके लिए इनको क्या कहा जाता है इनकी वैलेंसी जीरो होती है जीरो आई थिंग सो इसको क्वेश्चिन कंटीन्यू कर दिया है या तो टीचर ने बहुत बड़े स्टाइल में आंसे दिया इतना नहीं जरुद थी थी थोड़ा उसको शॉट करके दे सकते हैं हईल्यम एक्टनने लिए अटो में थे ओनीव में चूलर्बिन आउम रिम्यक्रों ऩंबीच्टाः । हैयर जैना क्योलों च्वीट मेंहित इंग प्रू चाह ध्रीयूघ३ पिसिन आप मतपलेट जोडल्र फोंग में होड़हर सकता है किका है। कि ये बात तो पक्किये, दोनों की वेलेंसी जीरो है, मतलब दोनों किसी से कंभाइन नहीं करते, फीके उनकी गैमगाइनिंक कांपाशिटी जीरो रहती है क्योँके उनकी और मुद्ध नाचरलिफिल शेयर विल्ड थे, तो वो किसी के साथ combine नहीं करते, react नहीं करते, it is confirmed that valency is zero, when electron, octet or duplet is completed, atom of all elements except inert gas have tendency to combine with other elements, that is they have non-zero valency, देखो inert gas के अलावा, inert gas के अलावा, दूसरे जितने भी element है, वो combine करते हैं, ठीके, वो किसी ना किसी से combine करते हैं, मतलब उनकी valency non-zero रहते हैं, non-zero valency, मतलब zero नहीं है, inert gas की valency is zero, क्योंकि इनका octet or duplet, duplet, octet, जो भी last orbit completely filled रहता है, इसके लिए inert element किसी से combine नहीं करते हैं, उनकी valency is zero होती है, inert element के अलावा, inert gas के अलावा, inert element को inert gas भी कहते हैं, जितने दूसरे element है, सब की valency non-zero होती है, the molecules formed by combination with hydrogen, example H2, HCl, that valency of hydrogen is one, देखो, HH, hydrogen आपस में bond बना के, H2 बनेगा, H bond H, इसको कहते हैं H2, ठीके, और H bond Cl, इसे कहते हैं, HCl, hydrochloric acid, ठीके, तो यह, इसकी एक्जाम्पल से हमें पता चल रहे हैं, क्या, hydrogen की valency क्या है, 1, the electronic configuration of hydrogen, that there is one electron, less than the complete duplet shape, this number 1, matches with the valency of hydrogen, which is also 1, it means that, it is relationship between the valency of an atom, and the number of electron in its valence shape, ठीके, अभी दिए है, इस ने तो, answer का part, तो first four sentence में answer cover हो गया था, फिर भी teacher ने examples देके, बहुत exchange करके answer दिया है, maybe it's a brief answer, but first four sentence, यानि first three sentence में answer cover हो चुका था, ठीके, अच्छा, valency भी one है, और number of electron भी one है, इसका मतलब डोनों related है, ठीके, here there is some mistake, ठीके, और राइट, next question, इसका मिस्टेक है, by teacher, maybe, but I don't want to blame anyone, notes बहुत अच्छा बना है, teachers ने, she has done a good job, और मैं भी इसको explain कर रहा हूँ, teacher ने भी इसको for welfare of students ही बनाया है, and I am explaining it, for the welfare of students, so thanks to her, thanks to teacher, what is meant by subatomic particle, brief information of three subatomic particles, with reference to electrical charge, mass and location, तो यह answer में पढ़ा चुका हूँ, यह answer में पढ़ा चुका हूँ, देको subatomic particle, तीन होते हैं, proton, neutron और electron, यह थीन सबatomic particle है, ठीके, subatomic particle, यानि atom में थीन particles होते हैं, atom is made up of three particles, proton, neutron, electron, proton, neutron, electrons, अभी, charge, charge के बारे में कुछ है, proton positive charge, neutron no charge, means neutral charge, और electron negative charge, electrons, electrons are negative charge, ठीके, charge के बारे में, दूसरा mass के बारे में पूछा है, proton का mass है, one atomic mass unit, ठीके, यानि, one delton, one delton, you, तो यहाँ पर डाइरेक्ट लिखा है, one delton, ठीके, उसका mass है, mass of proton is, one delton, ठीके, that is, one point six six into ten, raise to minus twenty seven grams, one delton, delton के लिए, यू लिखा जाता है, ठीके, और neutron का भी mass same रहता है, neutron, देखो, एक एक के बारे में पढ़ते हैं, proton positive charge, उसका mass है, one delton, और कहां situated है, nucleus में, proton is situated in the, उसका location क्या है, proton का location है, nucleus, I hope proton के बारे में, आपको सब समझ गया, second neutron, neutron neutral charge, याने no charge, neutral charge मतलब, charge नहीं होता है, उसके कुछ, ठीके, so electrically neutral, subatomic particle, उसका mass, mass याने वजन, उसका भी one delton, याने one u, that is equals to proton, proton जितना ही रहता है, third electron, electron, अच्छा, where is neutron, neutron का location के है, neutron का nucleus, ये भी nucleus में रहता है, proton भी nucleus में रहता है, neutron भी nucleus में रहता है, third electron, electron, subatomic particle है, extra nuclear है, मतलब nuclear के बाहर होता है, ठीके, revolve around the nucleus, ये दोनो nucleus में रहता है, proton और neutron, proton और neutron, दोनो nucleus में रहता है, proton भी nucleus में रहता है, नियुत्रोन भी न्यूक्लियेस में रहता है बट इलेक्ट्रोन न्यूक्लियस के आजु-बाजु होता रहता है ठीक है इसे एक्ट्रोन का मास बहुत कम होता है थिए top युडेव्जन एंटम से elektron का मास बहुत बहुत कम होता है इसके लिए उसको NEGLEGIBLE माना जाता है मास of electron is very less हैंस it's treated as negligible is negligible मतलब गिन्ती नहीं उसको गिन्ती निए उसके मास को गिन्ते electron का चार्य नेगितिव रहता है लेकिन मास गिनते नहीं बहुत हलका रहता है और न्यूट्रॉन का मास वन डेल्टन यानि वन यूट्रॉन का चार्ज नो चार्ज प्रोटॉन का मास वन डेल्टन सेम न्यूट्रॉन प्रोटॉन का मास दोनों का वन डेल्टन प्रोटॉन का चार्ज पॉजिटिव चार्ज तो आपको यह आंसर बहुत अच्छे से समझ गया हो इसमें से आपको एक पाट ऐसा आपको स्प्लिट करके पूच सकते हैं वट इस प्रोटॉन या वट इस दे चार्ज मास एंड लोकेशन अफ प्रोटॉन तो स्रिफ आपको प्रोटॉन का लिखना है और यह पॉइंट अगर आपको समझा तो बहुत जल्दी बायाट होगा समझने के लिए वीडियो पूरा देखना होगा वीडियो अच्छा लग रहा है आपको तो पहले शेयर कर लो वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो शेयर इट विट विट अल्यूशन ग्रूप एक्सेटरा जो भी आपके फ्रेंड्स है एच्ट चैंडर्ड के उनके साथ ये वीडियो शेयर करो मेरे चैनल को लाइक करो सब्सक्राइब करो ताके आगे भी मैं ऐसे वीडियो बनाओ और राइट नेक्स्ट वाट इस मेंडबा अटॉमिक मास नमबर मतलब क्या एक्स्लेइन हाओ अटॉमिक मास नमबर मतलब नमबर आफ प्रोतों फ्लास नमबर अफ नू 대해서 कहते हैं अप्रमिक मास नमबर इसको कहते हैं अटॉमिक nitro HDR ौ प्रोत्तॉं फॉ case न यूट्रम पल् concerns रिट् इसको कहते हैं अटॉमिक मास नमबर पूलेंगे ये तो प्रोतों थ Sãoकिके है इन अनुक्लिट of an atom is called atomic mass number the total number of proton and neutron in the nucleus of an atom is called atomic mass number the atomic number that is अभी कार्बन की बात है यहां पर देखो कार्बन में कार्बन में छे छे प्रोटॉन रहते हैं ठीक है और उसका atomic mass number 12 है एक्चल में कार्बन में 6 proton होते हैं ठीक है और 6 neutron होते हैं कार्बन एक्टम में 6 proton 6 neutron होते हैं तो atomic number Z तो 6 रहेगा यानि number of proton लेकिन atomic mass number कितना रहेगा atomic mass number A रहेगा proton plus neutron यहानि 6 plus 6 कितना होता है 6 plus 6 12 अल्राइट नेक्ष्ट तो वही यहां पर लिखा है क्या the atomic number that is proton proton number of carbon is 6 and the atomic mass number that is total number of proton and neutron in carbon is 6 proton plus 6 neutron 12 atomic number तो 6 है क्योंके 6 proton है लेकिन mass number क्या है छे proton plus 6 neutron total 12 तो ट्वेल्ट तर्फोर carbon का atomic number 6 है mass number 12 इज़ी नेक्स्ट डेडियूस्ट फ्राम दी डेटर्म प्रवाइड डेटा प्रवाइडेड जो डेटा दिया है उसके हमें कुछ डेडियूस्ट करना है sodium एने दिया 11 23 11 मतलब atomic number 23 मतलब mass number ठीके 11 मतलब proton 11 proton है mass number proton plus neutron 23 है 23 में 11 proton है तो neutron कितना रहेगा 13 sorry 12 12 sorry 12 ठीके देखो proton 11 है और यह proton प्लस neutron है 23 तो ग्यारा 23 में से 11 हटा जो तो बारा बज़ गया तो बारा neutron रहेगे तो वही डेडियूस्ट करके बताया है आपको माइनस करना है neutron neutron equal to atomic number atomic mass number minus atomic number atomic mass number proton plus neutron minus atomic number 23 में से 11 कम हुआ 12 neutron गयारा proton 12 neutron total मिला के 23 हुए थे ठीके 23 और proton number 11 atomic number 11 तो पूछा है neutron कितना रहेगा neutron तो आप माइनस करके बता सकते हो बारा neutron atomic mass number इसका atomic mass number कुछ है तो मास नंबर उपर वाला होता है 14. there a dash proton in chlorine chlorine में कितने proton देख उपर वाला proton plus neutron है नीचे वाला सिर्फ proton. Atomic number मतलब number of proton doings neutron में कितने proton है 17 एहाँ परा présent है Easy very easy. Next All the masses of an item is concentrated concentrated in the nucleus उखनीज़र शुच में रहता है क्यों ठीके देखो बीच में जो रहता है ना न्यूकलिक में उसमें रहता है proton और neutron ठीके proton one atomic 223 युनिट वन ऐत्थमी मास कुप दस प्रोटॉन ने तो दस एन्आमी और रिप्रोटॉन का महां से वन एक नूट्रॉन का महसा और पांच प्रोटॉन ओडस अगर 10 प्रोटॉन और 11 नूट्रॉन ने सपोर्स तो 10 प्रोटॉन मतलब 10 इस आत्मिक मास उनिट दस डेल्टन और ग्यारा नूट्रोन मतलब 10 नूट्री करके 10 और ग्यारा टोटल करके 21 यह इसका मास अच्छा अजू आजू गजू सीलेक्रॉन होते हैं उनका mass बहुत कम होता है निगलीजिबल होता है सारे इलेक्रान का mass मिलाकर भी बहुत कम होता है as compared to this इसके लिए कोई भी atom का mass उसके nucleus में माना जाता है electron का है so the nucleus of an atom contain proton and neutron nucleus में दो चीज रहती proton or neutron the electron revolves around the nucleus और आजु-बाजु और रिवल्फ होते रहता है नूक्लिस, the mass of an electron is negligible compared to that of proton or neutron, electron का बजन, electron का mass negligible बोला जाता है, proton or neutron के comparison में, hence the mass of an atom depends mainly on the number of proton or neutron, इसके लिए mass किस पर निर्भर रहता है, proton or neutron के number पर, और proton or neutron दोनों nucleus में रहते हैं, इसके लिए हम बोला जाता है कि मास न्यूक्लियस में है ठीके नेक्स्ट डोंट वरी कम्प्लीट होने है लास्ट पेज है हमारा फिछ आप्टा कम्प्लीट इस एलेक्ट्रीकली न्यूट्रल या आंसर भी मैं नुक्लियस के अंदर जितने पॉजिटिव चार्ज प्रोटॉन होते हैं उतने ही नेगिटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा नुक्लियर रहते हैं मतलब नुक्लियस के बाहर रिवाल्व होते हैं जितने positive charge proton रहते हैं, equal रहते हैं उतने ही negative charge electron, जितने proton equal रहेंगे उतने electron, तो positive negative charge एक दूसरे को balance कर देता है, hence atom is electrically neutral, the magnitude of positive charge on the nucleus equal to the magnitude of negative charge on the electron, nucleus में जो positive charge है, जितना है उतना ही negative charge electron रहेगा, as positive charge हा balance, as opposite, sorry, opposite charge हा balance, opposite charge मतलब plus और minus charge balance हो जाता है, atom को neutral बोला सकते, atom क्या रहता है, electrically neutral, ठीके, atom को neutral बोलते हैं, next, atomic mass number is a whole number, atomic mass number जो आएगा, वो हमेशा क्या आएगा, whole number आएगा, the total number of proton and neutron in the nucleus of atom is called atomic mass number a, as proton and neutron are whole number, देखो whole number क्यों बोला है, देखो math में आपने पढ़ा होगा, whole number, natural number, etc, whole numbers are all positive numbers, from zero to all, ठीके, अभी, क्योंके proton and neutron का number, whole number हो सकता है, जैसे hydrogen में neutron 0 रहता है, और proton 1 रहता है, तो वो whole number हो सकता है, इसके लिए atomic mass हमेशा whole number रहेगा, नेक्स्ट, क्योंकि reason ही वो है, जितने positive charge proton है, उतने ही negative charge electron है, opposite charge balance कर देता है, इसके लिए atom neutral की जगा आपको stable, लिखना है stable रहता है, तो यहाँ पर भी मेरी खाल से वो ही रहेगा, the entire mass of an atom is concentrated in nucleus and the positive charge nucleus at the center of the atom, the negative charge electron revolves around the nucleus, the total negative charge, देखो last statement same है, है, total negative charge of electron equal है, total negative charge electron का is equal to total positive charge on the nucleus, nucleus में जो proton है उसको equal रहेगा, as opposite charge is balanced, क्योंकि आप उसके लिए atom stable है, तो यही answer को थोड़ा सा word change करके लिखा हुआ है, same पूरा है, all right, so last page, by this we are completing the chapter, एक पेज लाज बचा है, तूरा वीडियो देखने का फाइदा यह होगा, लास्ट पेज में सिरिफ diagram है, तो बहुत फटा पट होगा, यह Rutherford experiment का diagram है, Rutherford scattering experiment का diagram है, gold foil उन्होंने यूज किया था, alpha particle bombard किया था, gold foil पर और कुछ rays reflect होके वापस आए, कुछ 90 डिग्री पे गए, कुछ some degrees पर move हो गए and so on, ठीक है, तो यह experiment है, इसमें golden foil है, जो middle में रखा है, fluorescent screen रखा है, जो reflect होके rays आ रही हो उसके लिए और यह alpha particles है, positive charge particles, जो gold foil पर bombard किया गया था, Thompson atomic model, इनका Thompson atomic model cake की तरह है, ठीक है एक की तरह पूडिंग की तरह है, यहां लिखा है pudding, pudding की तरह है, ठीक है, ब्रेड की जो pudding बनती है, उसकी तरह है, jelly type रहती है pudding वैसा है, jelly जैसी रहती है, जिसमें negative charges है, positive charges है, alright, next, यहां पर we have to draw magnesium और argon का atom ड्रॉ करना है, sketch बनाना है, atomic number 12, argon का atomic number 18, ठीक है, तो magnesium 282, 12 होता है, 282, पहली orbit में 2, दूसरी में 8, तिसरी में 2, तो यहां पर magnesium का nucleus बनाए गया, mg लिखा है, पहली orbit में देखो, पहली ring में 2 electron, दूसरी orbit, याने दूसरे shell में 8 electron, और थर्ड रिंग में 2 electron, next, आरगन है, आरगन दिया 18, 288, 288, 2 plus 8, 10, 10 plus 8, 18, तो इधर आरगन का proton neutron लिखा है, ag, देखो, आप यह ऐसा mg लिखो, या ऐसा प्लस माइनस बनादो, और बिना चार्च का बनादो, या ज़िक डाल के आप एजी लिख दो, चलेगा, पहली orbit में 2 electron, पहली ring में, दूसरी ring में 8 electron, तिसरी ring में 8 electron, पहली ring में 2, पहली orbit में 2, दूसरी orbit में 8, तिसरी orbit में 8, ओर गीकार स् infants आपेतो नाम नाम अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगर है तो मेरे चेनल को सब्सक्राइब करो टीक करो लाइक करो और यह दो काम करने से पहले वीडियो को शेर करो विट आल यूर एट स्टैंडर्ड फ्रेंग्स ठीक है कि अगर व्यूज अच्छे रहते हैं ठीक है वीडियो अच्छा चलता है तो मैं और वीडियो बना होगा अल्राइट सो शेर करो और मेरे आगे वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकान प्रेस करो थैंक यू